कुमोडिटी मार्केट से जुडि हर खबर सिफ न्यूज मार्केट 24 पर खबर कान की नवश्कार दोस्तों वेलकम बाक्ट टु आर चैनल न्यूज मार्केट 24 खाद तेल मार्केट के बारे में आज बात करेंगे जाने से लोकल मिलो में क्या कीमत देखी जा रही है सोया पॉनस रहने का नुमान है चीन उसी ब्योटी स्वय तेल में आज बढ़त के साथ कारोबार देखा गया हाला कि उपर इस्तरों पर डिमांड को लेकर चिंता से के अलसी में फिसलन नजर आ सकती है फर्वरी महिने की शुरुवात में मलेशिया पाम तेल के एक्सपोर्ट की प्रतिक्षा है और वहीं M.P.O.B. रिपोर्ट में जनवरी के अंत में पाम तेल के स्टॉक पर मेन फोकस रहेगा मलेशिया में पाम तेल स्टॉक घट्टियों और रत्पादन कमजोर पढ़ने की काफी उपर ट्रेड हो रहा है पाम तेल के उंचे भाव और लैंडिंग कास से उंचा होने की वज़ों से एक तरफा और टिकाओ तेजी आने का अनुमान नजर नहीं आ रहा है मार्केट में आज विदेशी मार्केट में केल्सी में बड़ा दर्ज करी गई है तो हल्का फु में देखे जा रहे हैं मगर उससे पहले अगर आपको खादटेल बजार से जूड़ी किसी चाहिए लॉंग टर्म या शॉट टर्म के लिए लिए मार्केट प्रेडिक्शन आप जानना चाहते हैं या फिर आप जाना चाहते हैं विदेशी मार्केट पे कैसा कारोबार देख पर आपे वाट्सप या कॉल करके हमें को काइंटर कर सकते हैं अब रीट की तरफ बढ़ते हैं रिट के बारे इस बाइब करते हैं तो वनस्पति पंदधा किलो ग्राम में कीमते बावर्चीव रिटेखा रहा है अब बात करते हूं तर प्रदेश के बारे में तो राइस ब्रैंड कीमेते 80 रुपए है, सोया ओल का रेट 92 रुपए, सोयडियो कीमेते 90 रुपए चोड़ रही है, मस्टर्ड का रेट उत्तर प्रिदेश में 105, एक्सपर कीमेत 103 है, पामलीन में 85 रुपए का रेट बजार में देखकर चल सकते हैं, ओवरॉल मार्केट में जो ट्रेंड है, वो स्टेबल है, हलका सुधार दर्ज करा गया है, लेकिन सोया तेल 850 से 910 और पाम तेल 820 से 860 के सिमेदारी में कारोबार कर सकता है, व्यापारी इसके अनुसार खरीदारी भी क्वाड़ी करके चल सकते हैं, लॉंग टम के लिए हम आपको बहुत सादा व Stay safe, thanks for watching Bureau Report News Market 24.